मुंबई की पाँच खबरें सिर्फ MUMBAI TV top five bulletin में।
MUMBAI TV हर खबर सच के साथ।
मैं हूं Afzal Shaikh और आप देख रहे हैं MUMBAI TV। सबसे पहली खबर मुंबई में पहले केबल स्टे ब्रिज से जुड़ी हुई है। आपको बता दें, मुंबई में पहला केबल स्टे ब्रिज जो है उसका निर्माण कार्य शुरू होने वाला है। सत्तर फीसदी ये काम जो है पूरा हो चुका है और शहर में दस केबल स्टे ब्रिज बनाए जाएंगे, जिसमें आपको बता दें वर्तमान में रेड रोड, दादर, तिलक पुल और भाईखल्ला में केबल स्टे पुल का निर्माण तेज़ी से चल रहा है और दावा है कि सत्तर फीसदी ये काम हो चुका है और ये मुंबई के निवासियों को जून 2024 में जो है मिल जाएगा। लेकिन ये केबल स्टे ब्रिज किस तरीके से जो है लोगों के लिए लाभदायक होता है, ये देखने वाली बात होगी। दूसरी खबर मुंबई मेट्रो के टू बी काम से जुड़ी हुई है। आपको बता दें मुंबई मेट्रो का लाइन टू बी के लिए जो काम है वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से शुरू है और इसी काम में 228 पेड़ को काटने के लिए एमएमआरडीए ने बीएमसी से परमिशन लिया है। अब ये देखना है जो 228 पेड़ काटे जा रहे हैं उस पर स्थानिक लोगों का विरोध तो है, लेकिन क्या 228 पेड़ों की बलि चढ़ाई जाती है टू बी काम के लिए, और क्या मुंबई मेट्रो का लाइन का ये जो शुरुआती काम है इसमें विवाद ऐसे ही बढ़ते जाएगा। तीसरी खबर मुंबई क्राइम ब्रांच यूनिट 10 से जुड़ी हुई है। आपको बता दें यूनिट क्राइम ब्रांच 10 ने दो ऐसे दोस्तों को गिरफ्तार किया है जो कि Facebook के ज़रिए उनकी दोस्ती हुई और ये हथियारों की तस्करी लैपटॉप बैग के ज़रिए करते थे और इसी के बाद लैपटॉप बैग में जो मुंबई के अलग-अलग जगह वहाँ पर हथियार सप्लाई करते थे और इसी के बाद पुलिस ने इन दोनों आरोपी को गिरफ्तार किया। पहला आरोपी यूपी का है और दूसरा आरोपी जो है हरियाणा का है। चौथी खबर मुंबई मैराथन से जुड़ी हुई है। आपको बता दें रविवार को मुंबई में सबसे बड़ा मैराथन था और इसी मैराथन में दो लोगों की मौत की खबर सामने आई और इसी प्रतियोगिता की मौत के बाद 22 लोग जो है अस्पताल में भर्ती भी है। बता दें ये 22 लोग जो अस्पताल में भर्ती है इनमें कोई वजह डिहाइड्रेशन और कई जो है अन्य बीमारी बताई जा रही है, लेकिन ये मैराथन जो है लोगों के लिए जानलेवा भी साबित हुआ। पांचवी खबर मुंबई के अंबेडकर हॉस्पिटल से जुड़ी हुई है। आपको बता दें अंबेडकर हॉस्पिटल में 20 जनवरी के दिन काफ़ी भीषण आग लग गई और इस आग ने अपनी चपेट में अस्पताल के आईसीयू को भी ले, ले, ले लिया और इसी अस्पताल के आईसीयू में आग लगने से छः जो मरीज थे उन्हें तत्काल दूसरे अस्पताल में भेजा गया। अब तक फिलहाल पुष्टि नहीं हो पाई है कि ये आग किस वजह से लगी है, लेकिन सूत्र बताते हैं कि ये आग शॉर्ट सर्किट के वजह से लगी है। ऐसी तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें MUMBAI TV। मैं Afzal Shaikh फिर हाजिर हूँ एक नई न्यूज़ के साथ।